हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप DUSOL में एडमिशन लेने वाले हैं 2024 में, तो देखिए कौन से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर रिक्वायर्ड हैं आपकी एडमिशन लेने के लिए। आप चाहे यहाँ पर यूजी प्रोग्राम में एडमिशन ले रहे हैं या फिर पीजी में एडमिशन ले रहे हैं, सो आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे, तो वीडियो को कंप्लीटली वॉच कर लेना। और यहाँ पर मैं साथ में ये भी बताऊंगा कि आपको अभी DUSOL में कौन से प्रोग्राम्स ऑफर किए जा रहे हैं, आपको कौन सी ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन मिल रही है, एंड ऑल्सो जो यहाँ पर नहीं मिल रही है उनको आप कैसे कर सकते हैं ऑनलाइन डिस्टेंस मोड से। सो सारी चीजें इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट जरूर कर लो, जिससे कि आने वाले टाइम में आपको ऐसी ही वैल्यूएबल वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। सो चलिए अभी ज्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं सारी चीजों को डिटेल में। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आप DUSOL में अभी एडमिशन ले रहे हैं तो डॉक्यूमेंट्स कौन से रिक्वायर्ड हैं, देन मैं आपको प्रोग्राम्स की बात करूंगा। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक वॉच करना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले जानते हैं कि यहाँ पर कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, उसके बाद मैं आपको प्रोग्राम्स के बारे में बताऊंगा। सो चलिए अभी वन बाय वन जानते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो अगर आप एडमिशन लेने वाले हैं यहाँ पर किसी भी ग्रेजुएशन में, ठीक है, ग्रेजुएशन डिग्री में एडमिशन लेने वाले हैं, तो आपके पास देखिए ट्वेल्थ का फाइनल सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। एक चीज होगी, अगर आपके पास अभी ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट नहीं है, आपका रिजल्ट आ चुका है, तो आपको भी फाइनल सर्टिफिकेट की आप वेट कर रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, देखिए टेंथ की मार्कशीट एंड ट्वेल्थ की मार्कशीट, ठीक है, इन दोनों को लगाकर प्लस आप अपना ट्वेल्थ का प्रोविजनल सर्टिफिकेट साथ में लगा सकते हैं, ठीक है। इट मींस कि अगर आपके पास ट्वेल्थ का फाइनल सर्टिफिकेट नहीं है तो आप अपने स्कूल से जाकर एक प्रोविजनल सर्टिफिकेट लीजिए, जिसमें पूरा मेंशन होता है कि यहां पर इस स्टूडेंट ने एडमिशन हमारे यहां पर ली थी और ये क्वालिफाई कर चुका है, ये पास आउट हो चुका है, अभी इसका सर्टिफिकेट पेंडिंग है, तो जैसे इसको मिलता है हम ये प्रोवाइड कर देंगे। अभी इस प्रोविजनल सर्टिफिकेट के साथ ये एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल है, ठीक है। सो ये वाला सर्टिफिकेट आपका चाहिए होगा, ठीक है। फर्स्ट चीज आपकी क्लियर होगी अभी। एंड देखिए अब सेकंड में बात करें, आपका यहाँ पर आईडी प्रूफ कौन सा लगेगा। सो एक आपका लगता है पहचान पत्र, तो वो आप अपना आधार कार्ड लगा सकते हैं, ठीक है, क्लियर। सो इसी तरीके से वो रहेगा जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया ना ग्रेजुएशन के लिए। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए एडमिशन ले रहे हैं तो ग्रेजुएशन का सेम या तो सर्टिफिकेट या फिर प्रोविजनल सर्टिफिकेट, ठीक है, क्लियर। और थर्ड नंबर पर देखिए, अगर आप यहां पर आगे अप्लाई करने वाले हैं, किसी भी आपको स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना है और आप आते हैं S C, S T, E W S, O B C category से आते हैं, सो आपके यहां पर कैटेगरी सर्टिफिकेट लगेगा, ठीक है, जाति प्रमाण पत्र आपका यहां पर वो लगने वाला है, ठीक है, क्लियर। और देखिए उसके बाद आपका इनकम सर्टिफिकेट भी लगेगा। अगर आप यहां पर आगे आप आते हैं, आप करते हैं बिलो पॉवर्टी लाइन, तो आपको यहां पर क्या करना पड़ेगा, इनकम सर्टिफिकेट भी डालना पड़ेगा, अपनी इनकम शो करनी पड़ेगी कितनी आपकी ईयरली इनकम हो रही है। अब देखिए आगे ये बहुत कम स्टूडेंट्स होते हैं, लेकिन जो स्टूडेंट्स हैं, अगर आप एनआरआई हो, ठीक है, और इंडिया में आप यहां पर स्टे कर रहे हो, आपको एडमिशन लेनी है तो आपका ये पासपोर्ट की डिमांड करेगा। अगर आप एनआरआई पर यस करते हैं, अगर नो करते हैं तो पासपोर्ट की डिमांड नहीं रहेगी, ठीक है, क्लियर। अब देखिए आपका डाउट सारा क्लियर हो गया होगा, ज्यादा डॉक्यूमेंट्स नहीं चाहिए, सिर्फ यही डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं DUSOL में एडमिशन लेने के लिए, ठीक है। अगर आपके पास है तो कोई इशू नहीं है, आप यहां पर एडमिशन ले सकते हैं। बाकी अगर अब भी कोई क्वेरी है तो कमेंट कर देना, मैं आपको उसका आंसर जरूर दे दूंगा, ठीक है। अब चलिए हम बात करते हैं कि यहाँ पर DUSOL में आपको प्रोग्राम्स कौन से ऑफर किए जा रहे हैं। तो इसे जानने के लिए देखिए हम यहाँ पर DUSOL की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं, sol.du.edu.in।
dot A C dot in, ठीक है। सो इससे पहले अगर आपको नहीं पता है कि DU SOL क्या है, ठीक है, कैसे SOL आता है, क्या DU है, सो उस पर मैंने पहले डिटेल वीडियो बनाई हुई है एडमिशन को पूरी लेकर, उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप उसे वॉच कर सकते हैं बाद में, ठीक है। अभी चलिए प्रोग्राम्स की बात करते हैं। सो यहाँ पर सबसे पहले देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एंड सब कुछ दिखाया गया है, सब कुछ आपको बताऊंगा। सबसे पहले प्रोग्राम्स देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो प्रोग्राम्स की बात करें तो आपके यहाँ पर BMS bachelor of management study मिल रहा है, ठीक है, बीबीए मिल रहा है एंड उसके बाद बीए में आपको ऑनर्स भी मिल रही है एंड बीए आपको प्लेन भी मिल रही है यहाँ पर। उसके बाद देखिए बीकॉम ऑनर्स एंड बीकॉम मिल रही है। उसके बाद देखिए एमबीए और एमए, देखिए बीएलआईएससी एंड एमएलआईएससी ये भी आपको यहाँ पर मिल रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ DUSOL में इतने ही प्रोग्राम्स ऑफर किए जा रहे हैं, ठीक है, क्लियर। इससे ज्यादा अगर देखिए आपको बीसीए करना है, एमसीए करना है, सो ऐसे प्रोग्राम्स आपको यहां पर देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। सो बस यही जो चार पांच कैटेगरीज के प्रोग्राम है वही आपको यहां पर देखने को मिल रहे हैं। सो अब क्वेश्चन तो ये भी अराइज होता है कि सर क्या यहां पर एडमिशन लेना सही रहेगा और जो यहां पर प्रोग्राम्स नहीं है वो सर हम कहां से एडमिशन लें। सो इसके लिए बहुत ज्यादा क्वेरी आई थी लास्ट वीडियो में भी। अभी देखिए सबसे पहले बात करते हैं यहां से एडमिशन लेना वर्थ रहेगा या फिर नहीं। सो इसको देखिए ध्यान से समझिए, मैंने यहां पर आपको सिर्फ इसके प्लस पॉइंट ही नहीं, कुछ इसको मैं आपके ड्रॉबैक्स भी बताऊंगा जो स्टूडेंट्स ने यहां पर खुद फेस किए हैं, जो इसमें इश्यूज आते हैं, तो पहले वो भी जान लो, ठीक है। अब स्किप मत करना, पार्ट को ध्यान से सुनना। सो देखिए सबसे पहली चीज यहां पर तो देखिए यहां पर आपको लिमिटेड प्रोग्राम्स मिल रहे हैं। सबसे पहली चीज तो ये होगी आपको देखिए सिर्फ इतने ही प्रोग्राम्स यहां पर देखने को मिलेंगे। एंड उसके बाद देखिए सेकंड चीज, यहां पर कई बार स्टूडेंट्स को स्टडी मटेरियल भी प्रॉपर नहीं मिल पाता है, जिससे कि उनको सिलेबस का नहीं पता चल पाता है, ठीक है, स्टडी मटेरियल प्रॉपर नहीं होता, ये सेकंड चीज इसका ड्रॉबैक है। नो डाउट फीस काफी कम है, लेकिन ये ड्रॉबैक्स हैं साथ में, ठीक है। और थर्ड चीज की बात करें तो यहां पर देखिए एग्जाम डेट्स भी कई बार फ्लक्चुएट होती रहती हैं और कई बार तो पोस्टपोन ही हो जाती हैं। अब मान लो आपने पूरी प्रिपरेशन की, एग्जाम के लिए तैयारी कर ली, अचानक से आपको पता चले डेट फिर से फ्लक्चुएट होगी, डेट फिर से पोस्टपोन होगी, तो यार थोड़ा सा ऐसा होता है कि जो प्रिपरेशन की होती है वो बार बार नहीं पढ़ पाता है हम, ठीक है, ये क्लियर। एंड उसके बाद देखिए रिजल्ट्स में भी कई बार डिले होता है and pre and post services like देखिए आपको कोई डॉक्यूमेंटेशन में प्रॉब्लम आ गई, कुछ हो गया, ऐसे आपको कोई अच्छी खासी कोई यहाँ पर सपोर्ट ऐसा नहीं देने वाला है कि एकदम से मेल का रिप्लाई आ जाएगा, आपके कॉल पर कोई कनेक्ट हो जाएगा, ऐसा आपको सर्विस यहाँ पर नहीं मिलेगी, ठीक है। सो यहाँ पर ये कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं DUSOL के। सो देखिए यहाँ पर मैं आपको एक चीज और बता दूं, अब अगर आपका प्रोग्राम यहाँ पर है और आप इन ड्रॉबैक्स को देखकर भी एडमिशन लेने के लिए तैयार हैं तो आप DUSOL में एडमिशन ले लो, कोई इशू नहीं है। डिस्क्रिप्शन में वीडियो डाली हुई है, वहां से कैसे एडमिशन लेनी है मैंने बताया हुआ है, काफी चीजें वहां पर आपको क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। लेकिन अगर अब आप चाहते हैं कि आपको यहाँ पर किसी और यूनिवर्सिटी से एडमिशन लेनी है या फिर आपका प्रोग्राम यहाँ पर नहीं है, आपको किसी और यूनिवर्सिटी में जाना है, सो गाइस इंडिया में काफी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज भी बैठी हुई हैं जो कि आपको प्री पोस्ट सर्विसेज भी देती हैं, आपको प्लेसमेंट असिस्टेंस भी देती हैं, साथ में आपको डेडिकेटेड काउंसलर देती हैं, ईएमआई की फैसिलिटी भी आपकी है कि अगर आप एकदम से फीस नहीं पे कर सकते तो ईएमआई में कर सकते हैं, और ग्लोबली वैलिड डिग्री वाली यूनिवर्सिटीज भी हैं, लाइक देखिए एमिटी होगी, ऑनलाइन मणिपाल हो गया, ठीक है, उसके बाद एलपीयू हो गया, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी, ऐसी कई यूनिवर्सिटीज हैं, ठीक है। सो अगर आप उन्हें चेकआउट करना चाहते हैं तो आप देखिए सिंपली विजिट करो college Vidya पर जो आपको प्रोग्राम में एडमिशन लेनी है यहाँ पर नहीं अवेलेबल है तो यहाँ पर आपको COLLEGE VIDYA में वो प्रोग्राम मिल जाएगा। उस पर क्लिक करो, बेसिक डिटेल को फिल करो, देन देखिए फाइंड बेस्ट यूनिवर्सिटी पर जैसे आप क्लिक करेंगे एट सिंपल क्वेश्चंस का आंसर देने के बाद आपके सामने कई यूनिवर्सिटीज आ जाएंगी। जैसे मैंने बात की तो सारी की सारी यूजीसी एंड डीबी अप्रूव्ड रहने वाली हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप डायरेक्टली यूनिवर्सिटी के एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं, COLLEGE VIDYA के एक्सपर्ट से फ्री ऑडियो वीडियो काउंसलिंग ले सकते हैं और एड टू कंपेयर पर क्लिक करके आप तीन यूनिवर्सिटी के बीच में कंपैरिजन भी कर सकते हैं कई फैक्टर्स के बेसिस पर, लाइक उस यूनिवर्सिटी के पास अप्रूवल्स कौन सी हैं, प्लेसमेंट असिस्टेंस किन कंपनीज में मिल रही है, ठीक है, स्टूडेंट की रेटिंग, स्टूडेंट की चॉइस क्या है, एंड ऑल्सो ईएमआई की फैसिलिटी आपको किस यूनिवर्सिटी में मिल रही है वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। और डायरेक्टली आपको रिडायरेक्ट भी कर देता है यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जिससे कि ऑनलाइन फ्रॉड होने के सारे चांसेस खत्म हो जाते हैं। और यहाँ पर आपको देखिए placement support services, career booster programs भी मिल रहे हैं, जिसकी अगर वैसे कॉस्ट की बात करें तो वह रुपीज सिक्स ट्रिपल नाइन, लेकिन अगर आप उस लिंक से एडमिशन लेते हैं जो मैंने नीचे में डाला हुआ है तो आपको सारी चीजें ये फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगी। एंड ऑल्सो अगर आप COLLEGE VIDYA के थ्रू एडमिशन लेते हैं तो आपको थोड़ी सब्सिडी डिस्काउंट भी मिल जाता है यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते टाइम, ठीक है। सो गाइस ये देखिए आपको प्रॉपर मैंने आंसर अभी बता दिया है। सबसे पहले हमने बात की कि यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स कौन से चाहिए DUSOL में एडमिशन लेने के लिए, फिर हमने बात की प्रोग्राम्स कौन से ऑफर किए जा रहे हैं, फिर हमने बात की इसका प्लस पॉइंट है कि यहाँ पर फीस नो डाउट कम है। उसके बाद अगर आपका यहाँ पर कोई प्रोग्राम नहीं है, आपको उसके लिए एडमिशन लेनी है या फिर आपको ये ड्रॉबैक्स नहीं चाहिए, आपको प्लेसमेंट असिस्टेंस चाहिए, डेडिकेटेड काउंसलर चाहिए जो आपको पूरा गाइड करे, तो उसके लिए मैंने आपको बता दिया COLLEGE VIDYA का। सो डिसीजन आपका है दोस्तों, आपको कहां पर एडमिशन लेनी है मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दी है। बाकी आप अपना डिसीजन नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी बता सकते हैं, आपका क्या सजेशन है बाकी स्टूडेंट्स के लिए तो वो भी आप बता सकते हैं। वीडियो कैसी लगी है उसके बारे में बता देना, कोई क्वेरी हो तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका आंसर देने की पूरी कोशिश करूंगा। सो गाइस ये थी पूरी कंप्लीट वीडियो, होप सो मैं आपकी सारी चीजों में हेल्प कर पाया हूं। और ऐसे और भी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लो, जैसे कि आने वाले टाइम में आपको ऐसी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों जल्दी मिलेंगे ऐसी और भी नेक्स्ट वैल्यूएबल वीडियोस के साथ, तब तक के लिए आप सभी को अलविदा।